हालो दोस्तो नमस्कार आप देखरे हैं हमारा यूटूब चनल चोपडा एजुगेशन और मैं हूँ हरसाय चोपडा दोस्तो NTA नी नीट की वेबसाइट पर एक नोटिस डाला है तो जैसे हम NTA.need.nick.in की वेबसाइट विजिट करते हैं News and Events में यहां Correction Facility in Online Application Form लिखा है इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड करने के बाद में इसमें लिखा गया है कि Correction Facility को एक बार फिर से ओपन किया गया है अगर NEET के फोर्म में पर्टिकुलर्स में कोई मिस्टेक हो गई तो आप इसको फिर से 13 मार्च 2020 से 19 मार्च 2020 तक करेक्ट कर सकते हैं यह Correction Facility 15 जनवरी 2021 से 31 जनवरी 2020 के बीच ओपन की गई थी मगर उस समय कुछ स्टुडेंट इसको करेक्ट नहीं कर पाये थे तो NTA ने इसको री ओपन किया है जेंड़के के कंडिडेट जिनोंने नोडल सेंटर पर ओपलाइन एप्लिकेशन फॉर्म सब्मिट किया था वो भी इसकी वेबसाइट NTA.NIC.IN पर करेक्शन कर सकते हैं अगर आप फिल किया हुआ डाटा भी चेक करना चाहें तो इसमें चेक कर सकते हैं इसको करेक्शन करेक्ट करने के लिए आपको NTA की वेबसाइट पर जाने के बाद कंडिडेट लोगिन पर क्लिक करना होगा इसके बाद इसमें एप्लिकेशन नमर पासवर्ट डालने के बाद लोगिन करना होगा और यहां click hair for correction in neat ug 2020 application पर click करने के बाद में पूरा application form open हो जाएगा जहां भी आपको कोई correction करना है या check करना है तो आप इसमें कर सकते हैं तो दोस्तों यह जानकारी थी NTA के new notice के बारे में यह एक good news है कि NTA ने उन student के लिए फिर से यह correction window open किया है जिन्होंने अभी तक correction नहीं किया था या किसी वज़े से उनका correction नहीं हो पाया था तो दोस्तों यह जानकारी थी correction window reopen के बारे में आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस करें वीडियो को like वे ज़दा ज़दा शेयर करें कि मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आप से विदा जय हिंद्ध करें